वैसे ज़रूरी नहीं है, लेकिन video को लाइक या फिर डिसलाइक कर दिया करें। movie के स्टार्ट में हमें एक रेलवे स्टेशन दिखाया जाता है और यहाँ पर एक आदमी अपनी दो बेटियों के साथ आया होता है, लेकिन यहाँ पर वो अपनी बड़ी बेटी को डांट रहा होता है क्योंकि उसकी बेटी उसकी कोई भी बात नहीं मानती थी और कल वो अपने एक फ्रेंड के साथ घूम रही थी जो कि अच्छा लड़का नहीं था। इसके बाद ये अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए ट्रेन में बैठ जाते हैं, लेकिन इस ट्रेन में आज कुछ ज्यादा ही लोग आए हुए थे और चारों तरफ लोग एक अजीब से वायरस के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि ये वायरस जानवरों के लिए बहुत खतरनाक है, खास तौर पर छोटे जानवरों के लिए। इसके बाद यहीं पर हमें इस आदमी का नाम पता चलता है। इसका नाम Sukh होता है, लेकिन Sukh को ये वायरस वाली बात आम ही लगती है, इसीलिए वो इस पर ज्यादा ध्यान नहीं देता और इग्नोर कर देता है। अभी ये सब कुछ वहाँ पर चल ही रहा होता है कि तभी साइड वाले ट्रैक पर एक ट्रेन आ जाती है। तब इस ट्रेन को वहाँ पर देखकर ट्रेन का सारा स्टाफ हैरान और परेशान हो जाता है, क्योंकि उन्हें तो ये बताया गया था कि अगले 2 घंटे तक यहाँ पर कोई भी ट्रेन नहीं आएगी, लेकिन अनाउंसमेंट से पता चलता है कि एक इमरजेंसी होने की वजह से ये ट्रेन यहाँ पर आ गई है और ये इमरजेंसी खास भी है और सीक्रेट भी। लेकिन वहाँ पर कोई भी ये बात नहीं जानता था कि आखिर ये इमरजेंसी किस चीज की है। लेकिन इस बात से आम लोगों को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। लेकिन सिचुएशन को समझने के लिए गार्ड्स उस ट्रेन के पास जाते हैं। फिर वो इस ट्रेन को देखकर काफी डर जाते हैं क्योंकि उस ट्रेन में से खून निकल रहा था। साथ साथ इस ट्रेन के सारे पैसेंजर्स भी गायब थे। हालांकि यूजुअली इस ट्रेन में बहुत भीड़ हुआ करती थी। उधर पैसेंजर्स को इस खाली ट्रेन के बारे में कुछ भी पता नहीं होता। इसके बाद वो दूसरी ट्रेन चल पड़ती है। अब यहाँ पर Sukh अपनी बड़ी बेटी को ढूंढ रहा होता है क्योंकि वो अपनी सीट को छोड़कर कहीं और जाकर बैठ गई थी। अब Sukh को अपनी बेटी नजर आ जाती है जो कि एक आर्मी ऑफिसर के साथ बैठी होती है। अब Sukh यहाँ पर आकर अपनी बेटी को उसके साथ चलने के लिए कहता है, लेकिन Sukh की बेटी उसके साथ चलने के लिए इनकार कर देती है और कहती है कि आप कौन हैं, मैं तो आपको जानती तक नहीं। It's mean यहाँ पर वो ऐसे बिहेव करती है जैसे वो उसे जानती ना हो, यानी जैसे वो उसके फादर ही ना हो और बस बिला वजह उसे परेशान ही किए जा रहे हैं। इसीलिए अब गार्ड्स Sukh को पकड़ लेते हैं और उसे कंपार्टमेंट में बंद कर देते हैं, जहाँ पर एक गार्ड देखता है कि वहाँ पर एक आदमी पहले से ही बैठा हुआ है। असल में इस आदमी को चूहे खा रहे थे और जैसे ही गार्ड उस आदमी को टच करने की कोशिश करता है तो वो सारे चूहे उस गार्ड पर ही अटैक कर देते हैं। उधर ट्रेन में सारे पैसेंजर्स को ट्रेन की छत से अजीब तरह की आवाजें आ रही थी और ये आवाजें चूहों की थी। तब उनमें से एक आदमी चूहों को भगाने के लिए अपनी स्टिक को एक वेंट पर मारता है, लेकिन जैसे ही वो ऐसा करता है वो वेंट टूट जाती है और उसके अंदर से थाउजेंड्स की तादाद में चूहे निकलकर बाहर आकर गिरते हैं। और ये कोई आम चूहे नहीं होते, बल्कि ये आम चूहों से 30% ज्यादा फास्ट होते हैं और साथ साथ खतरनाक भी, जो किसी भी इंसान को कुछ ही मिनट्स में खा जाएं। अब ये सारे खतरनाक चूहे उन पैसेंजर्स पर अटैक कर देते हैं। अब यहाँ पर हम ये जान पाते हैं कि इस एक्सीडेंट के बारे में एक आदमी पहले ही जानता था, क्योंकि वो जानता था कि पिछली ट्रेन में क्या हादसा हुआ था और उससे बचने के लिए ही वो इस ट्रेन में आया था। और जब उसे ये बात पता चलती है कि इस ट्रेन पर भी चूहों ने अटैक कर दिया है तो वो गार्ड्स की मदद से यहाँ से भागने लगता है। दूसरी तरफ Sukh को भी अपनी बेटियों के लिए फिक्र हो रही थी।
क्योंकि खुद तो वो कंपार्टमेंट में बंद था, इसीलिए Sukh उस कंपार्टमेंट का दरवाजा तोड़कर वहां से बाहर आ जाता है। इसके बाद वो फौरन अपनी बेटियों को बचाने के लिए भागता है। इसी दौरान Sukh सभी पैसेंजर्स को अलर्ट करता है चूहों के बारे में कि उनसे बचकर रहा जाए, क्योंकि अभी तक चूहे उस कंपार्टमेंट में नहीं आए थे और चूहों ने अब तक ट्रेन के पिछले वाले डब्बों पर ही अटैक किया था। अब इस कंपार्टमेंट में तो चूहों के बारे में कोई जानता ही नहीं था, इसीलिए कोई भी Sukh की बात पर यकीन नहीं करता, जिसकी वजह से वो सभी लोग Sukh पर हंसने लगते हैं, उसका मजाक बनाने लगते हैं। लेकिन इसी दौरान वहाँ पर बहुत सारे चूहे अटैक कर देते हैं, जिससे उनकी हंसी मौत में बदल जाती है। और जो लोग इसमें बच जाते हैं, यानी जो सर्वाइवर्स होते हैं, वो अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगते हैं। सभी लोग ट्रेन के आगे वाले हिस्से की तरफ भागने लगते हैं, क्योंकि वो हिस्सा अभी पूरी तरह से सेफ था। अब हम उसी आदमी को देखते हैं जो सबसे पहले यहाँ से बचकर भाग रहा था, यानी जो पहले से ही इन चूहों के बारे में जानता था। असल में ये सभी आर्मी ऑफिसर्स का हेड होता है, वो सारे आर्मी ऑफिसर्स जो इस ट्रेन में बैठे होते हैं। अब यहाँ पर वो आर्मी हेड खुद गर्जी का मुजाहिरा करता है। वो कहता है कि अगर मैंने बाकी पैसेंजर्स को बचाया तो मैं खुद मारा जाऊंगा, इसीलिए अपनी जान बचाने के लिए वो ये डिसाइड करता है कि ट्रेन के पीछे वाले कंपार्टमेंट्स को ट्रेन से अलग कर दिया जाए ताकि आगे का हिस्सा बिल्कुल सेफ रह सके। और अब ऐसा ही किया जाता है, ट्रेन के पिछले कंपार्टमेंट्स अलग कर दिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ लोग अपनी जान बचाने के लिए ट्रेन की छत पर चढ़ के चूहों से बचते हुए अगले कंपार्टमेंट पर चले जाते हैं ताकि वो इन चूहों से बच सके। लेकिन आगे के बचे हुए पैसेंजर्स ये देखते हैं कि जिन लोगों पर भी इन चूहों ने अटैक किया है उन्हें एक अजीब तरह का इन्फेक्शन हो गया है और ये इन्फेक्शन एक इंसान से दूसरे इंसान को भी हो सकता है। लेकिन तभी Sukh कहता है कि इस इन्फेक्शन का बहुत अच्छा इलाज है। वो कहता है कि मैं मेडिकल डिपार्टमेंट में काम करता हूँ और कुछ स्टेशन के बाद एक ऐसा स्टेशन आएगा जहाँ पर एक हॉस्पिटल है, तो उस हॉस्पिटल में से हमें इस इन्फेक्शन की मेडिसिन मिल सकती हैं। तब इस बात के लिए कुछ लोग तो मान जाते हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं मानते, क्योंकि जो बचे हुए लोग थे वो ये नहीं चाहते थे कि उनको भी ये इन्फेक्शन हो जाए और वो ये भी चाहते थे कि ट्रेन बगैर रुके बस चलती ही जाए, क्योंकि शायद वो जिस भी जगह पर रुके क्या पता वहाँ पर चूहों का हमला हो जाए। अब जो आर्मी का लीडर होता है उसे एक आदमी गन पॉइंट पर ले लेता है, जिससे ये फैसला होता है कि उस हॉस्पिटल में जाया जाएगा। लेकिन वहाँ पर जाने से पहले इन्फेक्टेड लोगों को एक अलग कंपार्टमेंट में बिठा दिया जाता है। अब कुछ स्टेशन के बाद वो स्टेशन आ ही जाता है जहाँ पर वो हॉस्पिटल था। उस हॉस्पिटल में जाने के लिए कुछ लोगों का एक ग्रुप बनता है, यानी जो लोग वहाँ से मेडिसिन लाएंगे। लेकिन उनके साथ Sukh का जाना इम्पोर्टेंट था क्योंकि उसे ही मेडिसिन के बारे में सारी नॉलेज थी। और जब ये लोग थोड़ी ही दूर जाते हैं तो देखते हैं कि पूरा सिटी ही डिस्ट्रॉय हो चुका है और हर तरफ बस डेड बॉडीज ही देखने को मिल रही हैं। और अब ये लोग डेड बॉडीज के बीच से ही निकल कर आगे बढ़ने लगते हैं। आगे जाकर ये लोग देखते हैं कि शेडो वाली जगह के नीचे थाउजेंड्स की तादाद में चूहे बैठे हुए हैं, लेकिन उनमें से एक भी चूहा धूप में बाहर नहीं निकल रहा था, जिससे ये लोग समझ जाते हैं कि ये चूहे धूप में बाहर नहीं निकल सकते। लेकिन इन्हें एक ऐसे रास्ते से गुजरना था जहाँ पर काफी अंधेरा था, तो इसीलिए ये ऐसे रास्ते से गुजरने लगते हैं जहाँ पर लगातार धूप आ रही होती है। लेकिन थोड़ी ही दूर जाने पर बादल सूरज पर आ जाते हैं।
जिससे सूरज की रोशनी अब वहाँ पर नहीं आ पाती, जिससे बहुत सारे चूहे वहाँ पर आकर इन लोगों पर अटैक करने लगते हैं। अभी लोग उन चूहों से बचते बचाते उस हॉस्पिटल तक पहुँच ही जाते हैं, लेकिन इसी बीच उनके दो आदमी चूहों का शिकार हो जाते हैं। वहाँ पर उन्हें एक आदमी मिलता है जो कि अपनी फैमिली के साथ यहीं पर छुपा हुआ था। साथ साथ उसके बेटे को एक चूहे ने काट लिया था, लेकिन Sukh उस आदमी को बताता है कि इसका इलाज मेरे पास है। वो कहता है कि मेडिसिन के जरिए इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है, तो इसीलिए वो आदमी उन लोगों को उस जगह पर लेकर जाता है जहाँ पर सारी मेडिसिन पड़ी हुई थी। लेकिन वहाँ पहुँचने पर उन्हें पता चलता है कि असल में यही चूहों का घर है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर काउंटलेस चूहे होंगे, यानी 1000 से भी ज्यादा, और अगर उन्होंने जरा सी भी आवाज पैदा की तो वो सारे चूहे इन पर अटैक करके इन्हें खा जाएंगे। उधर ट्रेन के अंदर सब लोग यही बात कह रहे होते हैं कि वो लोग जो मेडिसिन लेने गए हैं वो वापस नहीं आएंगे, इसीलिए हमें जल्द से जल्द यहाँ से चलना चाहिए। अब हमें वो कंपार्टमेंट दिखाया जाता है जहाँ पर सारे इन्फेक्टेड लोगों को रखा हुआ था, लेकिन तभी एक लेडी पिछले कंपार्टमेंट का दरवाजा खोल देती है, जिससे वहाँ पर चूहे आ जाते हैं और उन लोगों पर अटैक कर देते हैं। हॉस्पिटल में Sukh उस मेडिसिन तक पहुँच जाता है, वो काइंड ऑफ एंटीडोट था। तब Sukh उन सारी मेडिसिन को एक बॉक्स में डाल देता है, लेकिन वापस जाते हुए उसके पाँव के नीचे एक कमजोर लकड़ी आ जाती है, जिससे वो वहाँ से गिरकर लटक जाता है और अब सारे चूहों का ध्यान Sukh पर आ जाता है। इसके बाद ये सारे लोग तेजी से वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन चूहों की एक काफी बड़ी फौज इनके पीछे लग जाती है। लेकिन बाहर निकलकर इन्हें एक जीप मिलती है जिसमें बैठकर ये वहाँ से भाग जाते हैं। लेकिन जब ये लोग ट्रेन तक पहुँचते हैं तो वहाँ पर ये बहुत सारे पैसेंजर्स की डेड बॉडीज को देखते हैं। ये वही लोग थे जिन पर चूहों ने अटैक करके उन्हें मार दिया था। लेकिन तभी यहाँ पर Sukh की बेटी दरवाजा खोलती है। अब यहाँ पर Sukh अपनी बेटियों को जिंदा और सही सलामत देखकर काफी खुश होता है, लेकिन इसी बीच फिर से बादल वहाँ पर आकर सूरज को ढकने लगते हैं, जिससे वहाँ पर लाइट कम हो जाती है और सारे चूहे इनकी तरफ बढ़ने लगते हैं। इसीलिए वो लोग ट्रेन स्टार्ट करके वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन एक आदमी पीछे ही छूट जाता है जिस पर चूहे अटैक करके उसे मार देते हैं। इसके बाद उन सभी पैसेंजर्स को एंटीडोट दिया जाता है जो कि इन्फेक्टेड थे, लेकिन तभी ट्रेन को यहाँ पर रोकना पड़ता है क्योंकि आगे ट्रैक पर दूसरी ट्रेन गिरी होती है। तब वो सारे पैसेंजर्स मिलकर ट्रेन के उन डब्बों को हटाने की कोशिश करते हैं। उधर वो चूहे काफी तेज स्पीड से इनकी तरफ आ रहे होते हैं। इसी बीच एक आदमी खुद को सेक्रीफाइस करने का फैसला करता है। वो अपनी पूरी बॉडी पर एक्सप्लोसिव बांध लेता है और उन चूहों के पास पहुंच जाता है। अब जैसे ही चूहों की एक काफी बड़ी तादाद उस पर चढ़ती है तो वो आदमी अपने एक्सप्लोसिव को ऑन कर लेता है, जिसकी वजह से एक काफी बड़ा ब्लास्ट होता है और वहाँ पर बहुत सारे चूहे मारे जाते हैं। अब यहाँ पर ट्रैक यानी उनका रास्ता तो क्लियर था, लेकिन अभी भी यहाँ पर एक प्रॉब्लम थी और वो ये कि वो ट्रैक दूसरी तरफ चेंज हो रहा था, जहाँ आगे जाने पर एक काफी गहरी खाई थी। तब ट्रैक को चेंज करने के लिए Sukh एक लीवर खींचता है, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन ऐसी बन जाती है कि Sukh को वो लीवर दबा कर रखना पड़ेगा और वो ऐसा ही करता है, लीवर को दबाए रखता है, जिससे ट्रेन यहाँ से आगे निकल जाती है और सभी लोगों की जान बच जाती है। लेकिन Sukh बेचारा पीछे ही छूट जाता है और वो ट्रेन पर चढ़ने के लिए उसके पीछे भागता है।
लेकिन ट्रेन की स्पीड ज़्यादा होने की वजह से वो ट्रेन नहीं पकड़ पाता और यहाँ पर उसकी बेटियाँ उसे देख रही होती हैं और रो रही होती हैं और वो रो रो कर कह रही होती हैं कि प्लीज ट्रेन को रोक दो, लेकिन उनके फादर कहते हैं कि ट्रेन को मत रोको और यहाँ पर सुख हिम्मत हारते हुए रुक जाता है, जिसके बाद ट्रेन यहाँ से चली जाती है और तब हजारों चूहे वहाँ पर आकर सुख पर अटैक कर देते हैं और इसीलिए सुख की मौत हो जाती है। और अब सुख की बेटियों के दिलों में बस अपने फादर की याद रह जाती है। लास्ट में सुख की बेटी को अपने फादर की बात याद आती है कि तुम्हें उस बुरे लड़के से दूर रहना चाहिए, यानी जिसके साथ तुम हमेशा घूमती फिरती हो। अपने फादर की बातें याद करके वो अपसेट हो जाती हैं और यहीं पर ये movie the end हो जाती है। Thank you for watching.